तुङ्गस्तनगिरितटी सुप्तमुद्बोध्य कृष्णं पारार्थ्यं स्वं श्रुतिशत शिरःसिद्धमध्यापयन्ती स्वोच्छिष्टायां स्रजिनिगलितं या बलात्कृत्य भुङ्क्ते गोदा तस्यै नम इदमिदं भूय एवास्तु भूयः। सबको जय श्री नारायण। भगवत प्राप्ति के लिए अम्मा जी पुरुषकार करती है। हमारे लिए अम्मा जी जो काम करते हैं उस काम को हम पुरुषकार, पुरुषकार कृत्य बोलते हैं। भगवान को पुरुष कहते हैं। पुरुष, आप पुरुष क्यों कहलाते हैं? सब कुछ प्रदान करने वाला जो है, पुरुषार्थों को देने वाला जो है, वो पुरुष है। सर्व फलप्रदो ही विष्णु। लोग आपसे जो कुछ मांगते हैं, भक्त लोग, आप उसे प्रदान करते हैं, इसलिए आपका नाम पड़ा पुरुष। तो अम्मा जी जो कार्य करते हैं उस कृत्य का नाम दिया गया है पुरुषकार। इसका मतलब हुआ वो प्रभु को पुरुष बनाती है। मतलब प्रभु सबको सब कुछ देते हैं, अम्मा जी की वजह से देते हैं, उनके कहने पर काम करते हैं। आप प्रभु से हमें सब कुछ दिलाते हैं, इसलिए आप जो कार्य करते हैं उस कार्य का नाम दिया गया है पुरुषकार। तो पुरुषार्थों को देने वाला पुरुष क्यों दे रहे हैं? तो प्रभु बोलते हैं, अम्मा जी बोले देने के लिए बोले तो मैं देता हूं। तो इस कार्य में प्रभु प्रवृत्त होते हैं उनकी वजह से। तो देने से पुरुष होते हैं, देने के लिए आप कहते हैं तो इसे पुरुष आप बनाते हैं। तो आप जो कार्य करते हैं इस कार्य का नाम हुआ पुरुषकार।
भगवान स्वयं कहते हैं शास्त्रों में, लक्ष्मी पुरुषकारत्वे निर्दिष्टा परमर्षिभिः। लक्ष्मी जो है, लक्ष्मी क्या काम करती है, किसी ने पूछा। भगवान आप तो परमात्मा है, मोक्षमिच्छेत जनार्दनात्, मुक्ति जो है वो आप ही दे सकते, मोक्ष जो है वो आप ही दे सकते, ये काम आपका है। अम्मा जी क्या करते हैं, रोल क्या है, what is the role of Shri Mahalakshmi, Mahalakshmi ji क्या काम करते हैं? तब बोलते हैं, भगवान स्वयं कहते हैं कि लक्ष्मी पुरुषकारत्वे निर्दिष्टा परमर्षिभिः। ऋषियों भी बोलते हैं और शास्त्रों में भी कहा गया है, और मेरा भी सिद्धांत ये है कि लक्ष्मी जो है वो पुरुषकार करती है। पुरुषकार करने के सिवाय लक्ष्मी जी और कुछ कर नहीं सकती है। रोल जो है वो पुरुषकार करने की रोल है और कुछ कर नहीं सकती है, मतलब मोक्ष देने की जो बात है वो मेरे वश में मैं रखता हूं। मोक्ष देने वाला तो मैं हूं, उपाय मैं हूं, उपेय प्रदान करने वाला मैं हूं, फल देने वाला मैं हूं, लेकिन दिलाने की काम जो करती है उसके लिए जो सिफारिश करती है, रेकमेंड करती है,
चाबी इंसुलिन है।
तो प्रभु एक मशीन जैसे समझो तो चाबी देने से वो काम करते हैं, मतलब दौड़ते हैं। तो अम्मा जी सिफारिश करती है, रेकमेंड करती है। और रिकमेंडेशन मतलब आप भी देखिए, एक चिट्ठी लिख के मेरे को दे दिया तो ये ले जाओ काम हो जाएगा, तो वहां ले जा करके मैंने दिया तो काम नहीं हुआ। आप क्या बोलेंगे, मैंने तो चिट्ठी दिया भैया तो काम नहीं हुआ तो मैं क्या करूं? इस तरह कभी अम्मा जी नहीं बोलते, मैंने बोला तो सही, वो आजकल मेरा सुनता नहीं है तो मैं क्या करूं, ऐसे कभी अम्मा जी बोलते नहीं है। अम्मा जी ऐसे समझाती है कि प्रभु को सुनना ही पड़ता है, तरीका जानती है। இருவரையும் तिरुत्तुवதும் उपदेशत्ताले। लोकाचार्य स्वामी जी महाराज कहते हैं कि दोनों को उपदेश करती है अम्मा जी, हमको भी उपदेश करती है, जीवात्माओं को भी उपदेश करती है, समझाती है, आप लोग सुधर जाओ, उनके प्रति थोड़ा ध्यान रखना, पिता आप लोगों से नाराज रहते हैं, नहीं तो आप उनकी ओर जाना, थोड़ी देर बैठना, पूजा आदि करना।
और प्रभु को भी सुनाती है। देखो वो पूजा करे ना करे, अपना ही है ना बेटा, वो बालक जो है हमारा है। अगर आप तिरस्कार करेंगे तो वो जाएगा किधर, कौन है उसके लिए? ध्यान दीजिए, जब हमसे बात करती है तो अम्मा जी बोलती है कि उनकी ओर ध्यान रखना, जाना, बातचीत करना, वो पिता है तेरा, पिता से रूठ कर जाना वो उचित नहीं है। और जब प्रभु से बात करती है, बोलती है कि वो रूठ कर जाता है तो भी आप उनके पास जाना, उनसे बात करना, वश में लाने की कोशिश करना, आप चाहते हैं तो क्या नहीं होगा, आप तो सर्वशक्तिमान हैं। इस तरह दोनों को उपदेश करते हैं अम्मा जी। तो मैंने पूछा, मैंने भी नहीं सुना और उसने भी नहीं सुना तो क्या होगा? उपदेश तो दोनों को करते हैं, तो मैंने भी नहीं सुना। वो भी बोले कि आज मैं सुनने वाला नहीं हूं, रोज तू जो बोलती है वो तो मैं सुनता हूं, आज ऐसा नहीं होगा, मैं नहीं सुनने वाला हूं, तो क्या होगा? तब बोलते हैं कि तिरुंदादपोदू, दोनों सुधरते नहीं हैं। अम्मा जी बोलते हैं दोनों मेरी बात को मानते नहीं हैं, जीवात्मा भी नहीं मानता है, परमात्मा पति जो है वो भी नहीं मानते हैं, तो मैं क्या करूं? तब अम्मा जी कहती है कि ठीक है, तेरे ऊपर मैं कृपा करती हूं, चलो अनुग्रह करती हूं, दिव्य दृष्टि डालती हूं, तो तेरे ऊपर कृपा करके इस तरफ खींच लेती हूं। और प्रभु देखो, मैं थोड़ा सा प्रभु के प्रति देखकर हंसूंगी ना तो भी मेरे वश में वो आ जाते हैं। प्रभु को देखकर मैं थोड़ा सा हंसूं तो भी काफी है कि मेरे वश में आकर के पूछते हैं कि क्या आज बहुत बड़ी सुंदर लग रहे हो, क्या चाहिए आपको, आपके लिए क्या करना है। तो इस तरह मेरे वश में आ जाते हैं। ईश्वर नहीं अழगाले तिरुत्तुम, तो प्रभु को सुधारने की एक आयुध जो है हाथ में, वो सौंदर्य है। अपने सौंदर्य को प्रभु को वो दिखाती है, मतलब हंसती है और पास में जाकर के बैठती है। तो प्रभु बोलते हैं कि आज तो बहुत मस्त लग रहे हो, तो क्या चाहिए बोलो। तब अम्मा जी बोलते हैं देखो ये जीवात्मा आया है। प्रभु बोलते हैं अरे उसके बारे में क्यों बात कर रहे हो अभी, और कुछ बात करो ना। नहीं नहीं देखो उसको, अरे वो पापी है, अभी अभी पाप करके ही आया है वो। हाँ पापी तो है भले, लेकिन अपना ही तो बेटा है, तो क्या करना है, कृपा करो ना। तो प्रभु कर लेते हैं, तुरंत करते हैं प्रभु। तो मैंने पूछा, क्या टिकाना है? अम्मा जी बोलते तो वो सुनते हैं, अम्मा जी बोलते हैं तो प्रभु सुनेंगे, क्या टिकाना है? तो बोले कि देखिए, एक बंदर भी, बंदर को भी अपने वश में ला करके आप जो बोले वो ही सुनना पड़ा एक बंदर को भी। अम्मा जी जो बोले उसके अनुसार, तदनुसार काम करना पड़ा एक बंदर को। तो एक बंदर, बंदर तो हम जानते ही है, किसी के कहने पर वो कुछ करने वाला नहीं है, अपने हिसाब से काम करने वाला, एक पागल की तरह। जैसे हम हम लोगों को कहते हैं मनमोजी काम करते हैं, मन के हिसाब से, अपने हिसाब से मनमानी काम जो करते हैं।
उसको मनमोजी बोलते हैं।
एक बंदर है, वो शराब भी पिया हुआ है और उसको बिच्छू ने भी काटा, बाद में वो बंदर पागल भी हो गया, तो सोचो क्या नहीं करेगा, क्या नहीं नाचेगा वो। पहले से बंदर, जैसे बच्चे भी बहुत तूफान करते तो क्या बोलते, बंदर की तरह, तो क्या काली पूंछ ही नहीं है बोलते हैं। देखो काली पूंछ ही नहीं है, बाकी सब काम बंदर की तरह करता है। एक बंदर है, वो बंदर पागल भी हो गया और बिच्छू ने भी काटा और शराब भी पिया हुआ है, तो उस बंदर को आप देखना है तो अपने मन को ही देख लो, और कहीं नहीं है, अपना जो मन है तो इस तरह है, एक बंदर की तरह है। तो बंदर पहले से बंदर किसी के वश में कभी वो जाएगा नहीं, किसी की नहीं सुनेगा। तो ऐसे बंदर को भी अम्मा जी अपने वश में ला करके उपदेश किए हैं। जैसे हनुमान जी महाराज, वो जब राम के जीत के बाद, रावण को जीतने के बाद वो लंका पहुंचे, वो संदेश अम्मा जी को देने हेतु, तो उस वक्त देखा तो वहां राक्षसी गण, वो लोग अभी तक जानते नहीं है कि रावण का वध हो चुका है, मालूम नहीं था, फ्लैश न्यूज अभी तक आया नहीं है, रावण का वध हो चुका है, वो मालूम नहीं था, युद्ध हो रहा है। और रावण ने बोला क्या, इन राक्षसियों को बोला हुआ है कि सीता को परेशान करते रहो, जब तक वो नहीं मानती है तब तक परेशान करो। तो मारपीट करते थे, खींचते थे, बहुत परेशान करते थे। तो हनुमान जी देख रहे हैं सब, क्या हो रहा है, अम्मा जी को इस तरह कर रहे। तो अम्मा जी से बोले, आप बताइए, आप अनुमति दीजिए, एक क्षण में इन राक्षसियों को मेरे हाथ में रखकर, मैं मेरे हाथ में रखकर, जैसे हथेली बोलते हैं क्या, हाथ में रखकर हथेली में, तो इस तरह करूंगा ना तो सबके सब जूस बन जाएंगे एक एक क्षण में, सब राक्षसियों को मैं वध कर सकता हूं। अम्मा जी एक अद्भुत बात बोले थे, पापानाम वा शुभानाम वा वधार्हाणाम प्लवंगम प्लवंगम। तो बंदर होना इसलिए ऐसे बात करते हो। प्लवंगम, हनुमान जी नहीं जानते हैं क्या मैं बंदर हूं? फिर भी अम्मा जी बोलते तू बंदर है इसलिए इस तरह बात करता है। पापानाम वा शुभानाम वा वधार्हाणाम प्लवंगम कार्यम करुणमार्येण न कश्चित् नापराध्यति। कार्यम करुणमार्येण न कश्चित् नापराध्यति। इस दुनिया में सबके सब पापी है, कौन ऐसा एक मिलेगा कि जिसने कभी पाप नहीं किया हो? ऐसा तो कोई नहीं मिलेंगी। सब कुछ ना कुछ तो पाप तो करते ही है हनुमान। पाप करने से ही कोई दंड को भोगने योग्य बनते हैं ऐसा समझना वो अनुचित है। वो पापी हो चाहे अच्छे हैं, पापे वध चाहे वध करने योग्य है, फिर भी कार्यम करुणामार्येण, वहां करुणा का ही इस्तेमाल करना चाहिए। उन लोगों के प्रति करुणा दिखाना ही सज्जनों का कर्तव्य है। सज्जनों को वही करना चाहिए क्योंकि सबके सब पापी है। अम्मा जी बोले ममैव दुष्कृतम किंचित महदस्ति न संशयः। छोटा मोटा पाप मैंने भी किया है, अम्मा जी बोली। हनुमान जी तो वैसे आश्चर्य में पड़ गए, अम्मा जी आपने क्या पाप आप किया होगा? बोले कि देखो एक छोटा पाप एक बड़ा पाप। छोटा पाप को क्या बोलते हैं? भगवत अपचार, वो छोटा पाप। भगवत अपचार भगवान के प्रति किया जाता है जो पाप, वो भगवत अपचार जो है वो छोटी सी पाप है।
भागवत
भागवत अपचार जो है वो सबसे बेहतर पाप है, बड़ा पाप है, महान पाप है। अम्मा जी बोले कि मैं देखो जो छोटी सी पाप है वो भी किया हूं, छोटा सा जो है,
भगवान के प्रति भी।
और बड़ा जो पाप है वो भी किया हूं। मतलब भगवान के प्रति भी मैं दोष किया हूं और भागवत के प्रति भी मुझसे दोष हुआ है, मैं पाप किया हूं। जब वन के लिए निकले तो राम बोले कि आपको नहीं आना है। अम्मा जी बोले कि मैं साथ चलूंगी, शादी करके लेके आए हो और बोलते हो कि आप इधर ठहरो, मैं वन में जाता हूं, ये क्या सही बात है, ले जाओ मेरे को भी। तो प्रभु बोले नहीं आना है। तब अम्मा जी बोली देखिए मेरे पिताजी एक बहुत बड़ा गलती की कर दिया है। क्या? आपको पुरुष समझकर आपके साथ शादी करवाया। स्त्रियम पुरुष विग्रहम, भले बाहर से आप पुरुष दिखते हैं, अंदर से तो आप स्त्री हो। पूर्ण पुरुषोत्तम को अम्मा जी बोलते कि आप स्त्री हो।
वैसे सचमुच में देखा जाए तो एकमात्र पुरुष जो है वो परमात्मा ही है, बाकी सबके सब तो जीव जितने भी है सब स्त्री के ही बराबर है। आप, मैं, सबके सब, सबके सब स्त्री के ही सदृश है, बराबर है। एकमात्र पुरुष जो है वो भगवान ही है। उस भगवान को अम्मा जी बोलते कि आप तो स्त्री हो, तो ये भगवत अपचार हुआ। और भागवत अपचार लक्ष्मण भैया को बोले, जब मारीच के पीछे पड़ गए राम, तब लक्ष्मण यहां रक्षक बनकर रक्षा कर रहे थे अम्मा जी की। तब मारीच ने क्या किया, मिमिक्री किया। वैसे राम की आवाज ला करके हा सीते हा लक्ष्मण, इस तरह। तो अम्मा जी समझने लगे कि राम को कुछ हो गया, लगता है कुछ गड़बड़ है, लक्ष्मण तू जा बचा के आओ। लक्ष्मण भैया बोलते कि अरे कुछ नहीं होगा, साक्षात देवेंद्र भी सामने आएगा ना तो भी राम के लिए कुछ नहीं, राम के सामने कुछ कर नहीं पाएगा, हानि नहीं पहुंच पाएगा, तो इसलिए चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो मां मानी नहीं, तो लक्ष्मण को भेजा। उस वक्त क्या बोले, देखो तू भरत दोनों पार्टनर्स लग रहे हैं, जैसे क्राइम पार्टनर्स बोलते हैं, तो तू और भरत दोनों पार्टनर्स लग रहे हैं, तो उन्होंने यहां तक भेज दिया और तूने इंतजार कर रहा है कि राम वहां चले जाए तो मेरे की, मेरे को पाने की इच्छा रखता है शायद तू। देखिए लक्ष्मण भैया वो सुनकर ठहर ही नहीं पाए वहां, बोले कि जो आगे होना है होने दो, दास अभी जाता है करके गए। ये भागवत अपचार हुआ। एक भक्त को, वो भी लक्ष्मण भैया को इस तरह बोलना अनुचित है। तो अम्मा जी बोले मैं तो बोल दिया भागवत अपचार। देखिए भगवत अपचार किया हूं, भागवत अपचार किया हूं तो हुआ क्या, तो दस महीने से इस रावण के इस महल में, मतलब इस अशोक वाटिका में मैं परेशान हूं, बैठी हूं, कारण ये दो अपचार का परिणाम इस तरह हुआ है, मैं इसलिए परेशान हूं यहां। तो पाप तो मैं भी किया है, मैंने भी किया है। और हनुमान तू भी देखो, राम ने क्या बोला, मैं जीत गया हूं, ये जाके बोल देना, इतना ही राम बोले। तो आकर के इन राक्षसियों के वध करने की बात कर रहा है। राम ने कहा क्या तुमसे ऐसा? बोले कि नहीं। तो प्रभु जो बोले नहीं वो करने की चेष्टा तू कर रहा है इधर, और इन राक्षसियों मेरे को क्यों मार रहे हैं? पूछा तो बोले कि रावण ने बोला, उनके प्रभु जो बोले वही तो वो कर रहे हैं, तो तुमसे तो अच्छे हैं, तुमसे तो अच्छे हैं। तेरा प्रभु जो नहीं बोला वो करने की चेष्टा तू कर रहा है, इन लोगों के प्रभु जो बोल कर गए हैं वही तो ये लोग कर रहे हैं, तो तुमसे तो ये बेहतर अच्छे होते हैं। हनुमान जी बोले ये बात भी तो ठीक है, बात सही कह रहे हैं आप। तो दास ने गलती कर लिया, तो अभी आगे ऐसा आइंदा नहीं करेगा, इन राक्षसियों को मैं कुछ नहीं करूंगा। तो देखिए एक बंदर को समझाकर, बंदर हमारे यहां बोलते हैं पीड़ित पीड़ी विडाद कुरंग, कुछ पकड़ लिया तो वो चाहेगा तभी वो छोड़ेगा बंदर। तो ऐसे बंदर को अपने वश में अम्मा जी अगर ला सकती है, समझा सकती है, उन राक्षसियों को बचा सकती है, तो बंदर भी मान जाता है, तो प्रभु क्यों नहीं मानेगा? अम्मा जी बोलेंगे तो बंदर भी मानता है, तो प्रभु तो अवश्य मानेंगे। इसलिए अम्मा जी जो कहते हैं उस बात को प्रभु अवश्य सुनते हैं, सुनना ही पड़ता है और उसके हिसाब से काम करना ही पड़ता है। सबके सब प्रभु के वश में है। प्रभु स्वयं जो है वो अम्मा जी के वश में है। अम्मा जी बोलेंगे तो वो सुनेंगे। तो आज के पाशुर में देखिए आप, कल के पाशुर हमने देखा कि अम्मा जी से निवेदन करते हैं, नंदगोपालन मरुमगले नप्पिन्नाय, नंद जी के बहुरानी कृपा करिए। तो जैसे इन लोगों ने प्रार्थना किया तो अम्मा जी नीला देवी पलंग से उठकर आने की कोशिश कर रहे थे, कोशिश कर रहे थे। कोशिश करने के पहले गोपियां किवाड़ से देखते हैं अंदर क्या हो रहा है। तो देखा तो एक पलंग है, पलंग के ऊपर नीला देवी लेटी है और नीला देवी के दिव्य छाती पर अपना सर रखते हुए प्रभु लेटे हैं, प्रभु लेटे हैं। जो नीला तुंगस्तनगिरि तटी सुप्तम उद्बोध्य कृष्णम पारार्थ्यम स्वम श्रुति शत शिरसिद्धम अध्यापयंती। जो Thiruppavai के जो तनियन गाथा जो पहले हम गाते हैं उसमें ये जो आता है, इस पाशुर के अर्थ को अनुसंधान करते हुए पराशर भट्टर स्वामी जी महाराज वो जो तनिया है उस तनिया को उन्होंने रचा है। तो नीला देवी को पलंग में सुलाकर अम्मा जी को रोकते हुए प्रभु क्या करते हैं, अपना सर जो है अम्मा जी के दिव्य छाती पर रखते हुए वैसे लेटे हैं। क्यों ऐसे करते हैं, तो इसके पीछे एक मर्म है। तो जैसे इन लोगों ने प्रार्थना किया अम्मा जी आप आइए कृपा करिए, तो अम्मा जी उठकर जाने की कोशिश करते थे। तो प्रभु रोकते हैं, तू क्यों जा रही है, किधर जा रही है, जो आए हैं वो सब मेरे भक्त है और मैं ही जाऊंगा आगे, आपको नहीं जाना है। तो अम्मा जी बोलती है आपको जाना है तो पहले ही दो पाशुर पहले ही एक अनया आजा उठ जा करके आपको तो जगाए थे, तभी जाना था आपको, तब आप तो नहीं गए, तब मेरे को बुला रहे हैं तो मैं जाने की चेष्टा कर रही हूं, आप मेरे को रोक रहे हैं। तो प्रभु बोले देखो पुरुषकार कृत्य जो है वही तेरे को करना है, सिफारिश करना है तो वो करो, तो सिफारिश करो, कृपा करने की जो बात है वो तो मैं ही करूंगा, कृपा करने वाला जो हूं वो मैं ही हूं, तो मैं ही जाऊंगा। भक्तों को बहुत बड़ा अच्छा लगता है, देखो दोनों हमारे लिए झगड़ रहे हैं, बात सही है ना, दोनों झगड़ रहे हैं। मैं जाऊंगी कृपा करने के लिए, अम्मा जी बोलती है, मैं ही जाऊंगा, ऐसे प्रभु बोलते हैं। तो दोनों हमारे लिए झगड़ रहे हैं। आखिर मालूम पड़ा कि दोनों आने वाले नहीं है अभी। झगड़ते झगड़ते कोई आने वाला नहीं है, काम नहीं होने वाला है, खाली खाली झगड़ने से क्या मतलब है। तो दो दोस्त लोग गए थे कहीं होटल पे खाना खाने, तो खाने के बाद बिल पेमेंट कौन करे, तो एक बोला कि मैं ही दूंगा, तेरे को नहीं देना है, तो फ्रेंड तू चुप रहो, ये ट्रीट मेरी तरफ से, तो मैं ही दूंगा। तो वो बोलता कि नहीं मैं ही दूंगा। तो वो होटल वाले मालिक देख रहे थे कि आज के ज़माने में ऐसे कोई दोस्त दोनों बढ़िया आ गए, देखिए दोनों पेमेंट कौन करे करके लड़ रहे हैं, अच्छी बात है, दोस्ती हो तो ऐसे। तो इतना बड़ा झगड़ा हो गया तो वहां के जितने भी सामान वगैरह को तोड़ने लगे दोनों दोस्त, जैसे बातों बातों में मैं दूंगा मैं दूंगा करके वो झगड़ा जैसा हो गया। आखिर आखिर मालिक बोलता है होटल वाला पैसे देने की कोई जरूरत नहीं, आप दोनों चले जाइए पहले इधर से, ज्यादा नुकसान मत करिए यहाँ। तो ठीक इसी प्रकार यहाँ जितने भी बाहर है सब खुश हो गए कि अंदर से दोनों आएंगे, दोनों लड़ रहे हैं हमारे लिए। तो आखिर मालूम पड़ा कि दोनों आए ही नहीं। अम्मा जी के दिव्य छाती पर माथा रखते हुए प्रभु आराम करने लगे और अम्मा जी भी इसमें तो मोहित होकर के कुछ बोले बिना लेटी है। तो इस दृश्य को ये लोग बाहर किवाड़ से देखते हैं, तब बोलते हैं कुत्तु विளक्केरिये, चारों ओर देखते हैं कि पंचमुखी दीप स्तंभ जलते रहे, पंचमुखी दीप स्तंभ जलते रहे। ये क्यों बोलते हैं? तब बोलते हैं कि देखिए कृष्ण विरह से, कन्हैया से दूर होने की वजह से हमारे मन जो है वो पूरा अंधेरा में है, मन जो है मन में अंधकार है। लेकिन आप देखिए कन्हैया के साथ वो भी एक ही पलंग में आप नीचे लेटे हैं और आपके साथ प्रभु वो भी खुश होकर वो भी आपके पास सो रहे हैं। इतना ही नहीं, देखिए हमारा मन जो है, मन में पूरा अंधेरा है, अंधकार है, आपके आसपास चारों ओर दीप स्तंभ जो है वो जलाया गया है। देखिए कुशानुभव मतलब आनंदानुभव आप कर रहे हैं, हम सब रो रहे हैं बाहर, ये कोई सही है? कोट काल कट्टिल में जिस शैया पर, पलंग पर, काट पर आप लेटे हैं, वो काट जो है, ध्यान दीजिए, अम्मा जी जो है वो वीर पत्नी है, वीर पत्नी। जैसे रावण देखिए आप, राम के सामने खड़ा था, युद्ध कर रहा है, तो करते समय एक दिन बहुत थक गया, तो हाथ में जो धनुष है वो भी वो छोड़ दिया नीचे। तब प्रभु बोले आज जाओ कल आओ, आज तो बहुत थक गए लगते हो। कन्हैया और राम में क्या फर्क है? कन्हैया है ना, अपने दुश्मनों को कभी मौका ही नहीं देंगे, वो बाद में मिलेंगे करके बोलेंगे ही नहीं। दुश्मन सामने आ गया तो उसी क्षण उसको समाप्त करके ही, वध करके ही, और कोई काम है तो देखेंगे। राम ऐसे नहीं है। राम देखिए, मारीच तो पहले ही विश्वामित्र के साथ जब ताटका वध हुआ था, विश्वामित्र के साथ गए हुए थे, तभी मारीच तो आया था, सुबाहु मारीच, तो उस वक्त छोड़ दिया उसको मारीच को। तो परिणाम क्या हुआ? वही हिरण बन के आया। तो उस वक्त आप वध कर दिया होता तो आगे आकर के वो आपको परेशान करता ही नहीं रहता, तो करता ही नहीं था, तो उस वक्त छोड़ दिया। और रावण को भी देखिए आप, अभी तो एक बाण मात्र काफी है कि रावण मार जाएगा, मर जाएगा। तो उस वक्त प्रभु बोले कि आज जाओ, बहुत थके हुए लगते हो, कल आओ। तो देखिए कन्हैया होते तो ऐसा नहीं करते। कंस को जिस दिन मिले बस उसी दिन कंस खत्म। पूतना आदि जितने भी आए थे तो उसी दिन खत्म। आप बताइए, कभी बहुत दिन तक जरासंध को प्रभु मारे नहीं, वो भी कारण था कि भीम के हाथ से मरना था, इसलिए प्रभु कुछ किए नहीं। बाकी किसी को ऐसे छोड़ते नहीं है, किसी को नहीं छोड़ते। तो रावण जो है देखिए प्रभु के सामने उस दिन तो ऐसी स्थिति पहुंच गया कि एक बाण मात्र काफी है, वो चला जाएगा। वारणम पोरुद मार्बुम, रावण का छाती कैसा है, तब बोलते हैं कि चारों ओर जो दिग्गज होते हैं, दिग्गज बोलते हैं ना, इस भूमि को हर एक कोने से हर एक ओर से गजगण वो ऐसे धारण करके है करके हम मानते हैं। तो उन दिग्गजों को एक बार बुलाया रावण, हे दिग्गजगण, आप सब बहुत बलशाली है क्या? हाँ, तो आओ मेरे साथ लड़ो, मैं खड़ा हूं। अपने दांतों से, बड़े बड़े दांत वाले गज है सबके सब। तो रावण बोले सब दौड़कर मेरे पास आ जा, मेरे सामने, मेरे को हिला करके दिखाओ, मैं देखता हूं कौन बलशाली है, हिला करके दिखाओ। तो हिला के दिखाओ। तो चारों ओर आए दिग्गज बड़े बड़े दांतों के साथ साथ, तो जैसे तेज आते हैं, जैसे एक हजार किलोमीटर स्पीड में आते हैं, मानो एक हजार किलोमीटर स्पीड में आते हैं, तो सीधा आते हैं और ऐसे टकराने लगे उनके साथ, रावण के साथ। दांत वगैरह उनके अंदर घुस के पीछे से आ गया पूरा, जरा भी हिला नहीं रावण। दांत वगैरह जितने भी दांते हैं, वो दांत, उन दांतों उनके छाती के अंदर घुस के पीछे से आ गया, फिर भी हिला नहीं है।
और वो गज तो ऊपर ऐसे ही जैसे लट लटके बोलते हैं ना, लट करके लटक जाते हैं, ऐसे ऊपर से थे। तो रावण को प्रार्थना करने लगे कि इन दांतों को कम से कम कटवा कर छुड़वा दो हमें, हम बहुत हैरान हो गए। तो ठीक है जाने देता हूं करके बाद में उसको काट करके उन दिग्गजों को वापस भेजा। तो अभी देखा अपने छाती तो इधर से एक दांत, इधर से एक दांत, पीछे से इधर से। तो बोला कि जहां तक हो सकता है शरीर के साथ साथ ऑपरेट कर लो, इसे बाहर ना दिखे, जो अंदर घुसा है वो घुसने दो, कोई बात नहीं, जो बाहर दिखता है उन एक्स्ट्रा पार्ट्स जो है उसको निकाल दो। तो रावण ऐसे ऊपर जो पहना हुआ शाल को ऐसे निकालता है तो उनके छाती पर वो देखने को मिलता है, ऐसा बोलता है, ऐसे बोलते हैं। जो दिग्गजों के दांतों से उनका जो शरीर है वो देखने को मिलता है। तो रावण बोलता है ये कोई भी देखेगा ना तो मेरे वीर्य शौर्य पराक्रम को समझेगा, इसलिए वो रहने दो, कोई भी आएगा तो मालूम पड़ेगा तो महावीर है, महाशूर है, मालूम पड़ेगा।
इसलिए रहने दो।
तो इसी तरह कन्हैया भी तो वीर है। जय जय महावीर महावीर दौरे, वेदांत देशिक स्वामी जी महाराज रघुवीर गद्य में रघुराम की वर्णन करते हैं, जय जय महावीरा, महावीर है राम, तो कन्हैया भी तो वीर है। तो कन्हैया वीर है तो वीर पत्नी जो है, पत्नी जो है, पति मशहूर है, वीर है, तो वो बहुत वो घमंड रखती है, मेरे पति जाएंगे ना तो उनके सामने कोई खड़े नहीं रह सकते हैं, सौ लोग आ जाए तो भी बस ऐसा करते हैं तो सबके सब गिर जाते हैं। हमारे बहुत सी हीरोज ऐसे होते हैं ना, कोई कोई मूवीज में इस तरह दिखाते हैं, कोई सौ लोग आते हैं ना वो ऐसा करता है मूंछ को तो वो सब गिर जाते हैं वहां। ऐसा कोई जरा भी इसमें आप मानने योग्य कुछ रहता ही नहीं है, सच में ही है ऐसे। कभी मीम्स आते हैं ना तो सामने सौ लोग आते हैं तो हीरो कुछ नहीं करते हैं, सौ लोग है क्या करके ऐसा करते तो ऐसे वैसे वैसे के वैसे गिर जाते हैं वहां। तो वीर पत्नी है ये नीला देवी, वो सामान्य काठ पर नहीं सोएगी, सामान्य शैया पर नहीं सोएगी। तो यहां ये बताते हैं कोटकाल कट्टिल मेल, नीला देवी को शादी करने के लिए प्रभु ने सात बैलों से, बैल बोलते हैं ना, नाथा, सात बैलों को नाता, जीता और मार डाले, और उनके जितने भी सींग होते हैं उन सींगों को लेकर ले आकर के इस काट जो है वो बनाया गया है।
पहले को ना था।
तो जब भी वो देखती है अम्मा जी तो विचार करती है, देखो मेरे को पाने के लिए जो प्रभु ने जो साहस किया, साहस काम करके उस काम के द्वारा मेरे को जो गिफ्ट के रूप में दिया हुआ ये काट है। और नीचे जितने भी उसके लिए वो लगाए जाते हैं पहिया, मतलब काट के नीचे, पलंग के नीचे पाया जो होता है, कुवलया पीड़ हाथी को प्रभु ने मारा कंस के वहां, तो उन हा, उस हाथी के दांतों को ले आकर के ये पाया वगैरह बनाया हुआ है। तो वीरपत्नी उसमें सोती है। और मेत्तन पंचशयनतिन मेलेरी, सौंदर्य और शैत्य, मार्दव, सुगंध एवं परिशुद्ध, इन पांच प्रकारों से युक्त जो है, इन पंच प्रकारों से युक्त शैया पर लेटे हैं दोनों। கொத்தலர் பூங்குழல் நப்பின்னை கொங்கமேல் வைத்து கிடந்த மலர் மார்பாவாய் திறவாய்। கொத்தலர் पूंकुழल गुच्छ गुच्छ होकर खिलने वाले पुष्प धारक केश वाली, कुछ कुछ गुच्छ गुच्छ होकर खिलने वाले पुष्प धारक केश वाली। नप्पिन्नै कोंगमेल, नीला देवी नप्पिन्नै कोंगमेल, उनके स्तनों के ऊपर माथा रखकर, सर रख के सोने वाले प्रभु। गोपियां ये सोचते हैं कि देखिए हमने दूसरे पाशुर में ही हमने बोला कि प्रतिज्ञा किया कि हम लोग पुष्प धारण नहीं करेंगे और काजल नहीं लगावेंगे और घी का सेवन नहीं करेंगे। इस तरह अनेक प्रतिज्ञाएं पहले ही कर चुके हैं, दूसरे पाशुर में ही कर चुके हैं। तो अम्मा जी से ये कहना चाहते हैं कि हम लोगों ने संकल्प किया कि हम लोग पुष्प धारण नहीं करेंगे जब तक प्रभु नहीं मिलेंगे तब तक। और प्रभु क्या करेंगे, पुष्प को अपने हाथ में ले करके हम लोगों को वो लगाएंगे, पहनाएंगे, तब तक हम पुष्प धारण करने वाले नहीं हैं। हे अम्मा जी, आप जो है, आप भी तो हमारे में एक है। हमने जो संकल्प किया वो संकल्प आपके लिए भी तो है, लेकिन यहां देखिए आप गुच्छ गुच्छ हो करके जो खिलने वाले उन पुष्पों को, उन पुष्प धारा को आप अपने केश में रखते हैं, तो इस संकल्प को आपने तोड़ दिया, पालन नहीं हुआ संकल्प का। तो आप हमारे में नहीं है क्या, आप अलग से हैं क्या? तो कहीं कोई प्रोटेस्ट करते हैं तो काला वाला वो कपड़े वगैरह पहन के जाते हैं, शर्ट वगैरह पहन के जाते हैं। तो पहले दिन ही बोल दिया कि सबके सब काला शर्ट पहन के आना, तो उसमें मैं एकदम कलर वाला शर्ट पहन के जाऊं तो वो नहीं पूछेंगे अरे कैसे आया है तू, हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं, आप हमारे में नहीं है क्या? हाँ, तो इस तरह अम्मा जी से पूछते हैं आप हमारे में नहीं है क्या? नप्पिन्नै कोंगमेल वैत मलर मारबावाय तेरा वाय, विशाल हृदय वाले प्रभु के हृदय जो है वो विकसित हो गया। अम्मा जी के साथ इस तरह बैठने पर अम्मा जी के दिव्य स्तनों के छाती ऊपर प्रभु अपने माथा रखकर सो रहे हैं तो प्रभु, प्रभु का हृदय जो है वो एकदम प्रफुल्लित हो गया। लेकिन शास्त्रों में बताया गया है अविकाराय शुद्धाय नित्याय परमात्मने सदैक रूप रूपाय विष्णवे सर्वजिष्णवे। सदैक रूप रूपाय अविकाराय, विकार नहीं होते हैं प्रभु। विकार माने चेंजेस, कभी चेंज नहीं होते। हम लोग पांच साल में जैसे दिखते थे वैसे दस साल में नहीं दिखते हैं, दस साल में जैसे दिखते थे वैसे आज नहीं दिखते हैं, आज नहीं, आज जैसे दिखते हैं वैसे कल नहीं दिखने वाले। तो चेंजेस तो होते रहते हैं हमारे भी। तो प्रभु जो है वो अविकार स्वरूप वाले हैं। लेकिन यहां बताया गया है कि अम्मा जी के साथ इस तरह रहने से प्रभु का हृदय जो है वो प्रफुल्लित हो गया, विकसित हो गया। तो ये विकार कहां से आया? तब आचार्यों बताते हैं कि हमारे जो विकार है वो कर्माधीन है। प्रभु के विकार जो है वो कर्माधीन नहीं है। भक्तों के साथ जब मिलते जुलते हैं तब प्रभु आनंद हो जाते हैं, तो प्रफुल्लित हो जाते हैं उनका हृदय। और भक्तों किसी कष्ट में हैं तो प्रभु वो ले नहीं पाते हैं, तो प्रभु के मुंह भी यूं छोटा हो जाता है, प्रभु परेशान हो जाते हैं। तो ये जो विकार है ये विकार उद्देश्य है, ये कर्म की वजह से नहीं है, कृपा की वजह से और आनंद की वजह से है। इसलिए ये, ये कोई हमारे जैसे विकार नहीं है। मलर मारबा वाई तेरा वाई बोलते हैं। देखिए प्रभु लगता है कि हृदय जो है, ध्यान दीजिए अद्भुत बात है, आपका हृदय जो है वो लगता है आपने नीला देवी को दे चुके हैं। आपका हृदय जो है आप नीला देवी को दे चुके हैं, कम से कम वचन तो हमारे लिए दो, मुंह से तो बोलो। हृदय आप अम्मा जी को दे चुके हैं, कोई बात नहीं, हम इसमें बाधा नहीं डालेंगे, हम अब विरोध नहीं करने आ रहे हैं, मतलब विरोध करने नहीं आ रहे। आप अम्मा जी को हृदय दे चुके हैं, अच्छी बात है, उनके साथ आप आराम से खुशी से बैठिए, खेलिए, हम कुछ बोलेंगे नहीं। लेकिन हृदय उनको दे दिया, कोई बात नहीं, वचन कुछ हमारे लिए बोलिए। जैसे अर्जुन को आप बोले, इस तरह हमें भी बताइए। वाई तेरा वाई। उसके बाद मैतड़म कण्णिनाई, अम्मा जी को जगाते हैं अभी। मैतड़म कण्णिनाई, अम्मा जी को वैसे काजल लगाना ही नहीं पड़ता है। उसी दिन दास बताया कि प्रभु को देखते हैं तो प्रभु इतने काले हैं तो उनको देखते ही आंखों में काजल अपने आप लग ही जाता है। तो मैतड़म कण्णिना, हमने दूसरे पाशुर में क्या संकल्प किया, व्रतानुष्ठान जब तक नहीं होता है, प्रभु हमें हमारे ऊपर जब तक कृपा नहीं करते हैं तब तक काजल नहीं लगावेंगे, प्रतिज्ञा तो किया है। अभी ये बता रहे हैं कि मैतड़म कण्णिना, देखिए आप बढ़िया से बढ़िया काजल ला करके लगा के प्रभु के साथ बैठे हैं। नी उन्मणालनई, उन्मणालनई क्या समझ रखा है, प्रभु जो है वो खाली आपके पति लगते हैं क्या? नहीं, सबके पति है वो, विश्वपति है। कौसल्या लोकभर्तारम, कौसल्या के पुत्र राम जो है लोकभर्ता है वो। पिता च रक्षकः शेषी भर्ता ज्ञेयो रमापति। बहुत अद्भुत श्लोक है। प्रभु के साथ जो नौ संबंध है, नौ प्रकार की जो संबंध है, पिता रक्षकः शेषी भर्ता ज्ञेयो रमापति स्वामी आधार ममात्मा च भोक्ता चाद्यमनूदितः। तो प्रभु जो है हमारे साथ नौ प्रकार के संबंध रखने वाले, उनमें एक है चौथा जो है पति, वो भर्ता है। हम सब पत्नी गण हैं। तो नी उन्मणाल नहीं, आपका जो पति है, ये आपका जब बोलते तब उसमें वजन देते, इसका मतलब सिर्फ आपका नहीं है, वो हमारे भी पति है। उन्मणाल नहीं यत्तने बोधुम तुइलड़ ஒட்டாய் कान, उठने ही नहीं देती हो, प्रभु को उठने ही नहीं देती हो। यत्तनयेलुम पिरिवात्तगिल्लायाल तत्वमन्न तगवुमन्न। तो लगता है कि आप उठने नहीं देते हैं तो क्षण मात्र के लिए भी विरह जो है वो सहने के लिए आप तैयार नहीं है। एक क्षण के लिए भी प्रभु को आप अपने से दूर करना, मतलब दूर रखना नहीं चाहते हो। तो ये विरह को आप चाहते नहीं है, इसलिए प्रभु को आप उठने नहीं दे रहे हैं। ये जो काम आप कर रहे हैं ये काम आपके लिए सही नहीं है। कभी हम नहीं बोलते ये काम आप जो कर रहे हैं ना ये आपके लिए सही नहीं है। जिस पद पे आप बैठे हैं आपको शोभा नहीं देता ये बात। और आप देखिए अनेक बिरुदों से विभूषित है अम्मा जी। नित्यम अज्ञात निग्रह, निग्रह करना तो आप तो जानते ही नहीं है, आप करुणामयी है आप, और इन विरुद्धों से आप विभूषित है, फिर भी आप इस तरह प्रभु को उठने नहीं देते, हमारे काम करने नहीं दे रहे हैं। तो अनुचित काम हुआ, ये काम आपको नहीं करना चाहिए, फिर भी आप कर रहे हैं, ये सही नहीं है। इस तरह बताते हैं इस पाशुर में। और थोड़ा सा इस पाशुर में जो व्यंग्यार्थ जो कहा जाता है वो देखने योग्य है। आचार्य और शिष्य के बीच में जो संबंध है वो संबंध यहाँ ठीक तरह बताया जाता है। रामानुज स्वामी जी महाराज के हजारों शिष्यों थे। इस पाठ में आप देखिए, भले गोपीगण बहुत है, लेकिन नीला देवी जैसे प्रभु के लिए खास है, तो नीला देवी के साथ ही प्रभु समय बिता रहे हैं। तो इसी प्रकार रामानुज स्वामी जी महाराज के अनेक शिष्यगण हैं। एकांति भी द्वादश सहस्रैः, बारह हजार श्री वैष्णव लोग साथ साथ घूमते हैं रामानुज स्वामी जी के साथ साथ, और सात सौ सन्यासी लोग घूमते हैं, जीयर लोग, जीयर स्वामी जी लोग, और अनेक गोदा गोष्ठी, स्त्री गोष्ठी जो है वो भी रामानुज स्वामी जी के सेवा में लगे हुए हैं। इतने सारे लोग, बारह हजार एक सात सौ और बाकी अन्य भक्तगण इतने सारे हैं, फिर भी स्वामी जी महाराज के लिए खास शिष्य जो है कुरेश स्वामी जी महाराज को ही मानते। जैसे कन्हैया के लिए सबके सब भले पत्नियां ही है गोपीगण सब, फिर भी ये नीला देवी जैसे वो खास मानी जाती है, इसी प्रकार रामानुज स्वामी जी के लिए कुरेश स्वामी जी जो है वो ही खास होते हैं। हजारों शिष्यों थे जिन पर आप कृपा करते थे, सब पर आप कृपा करते थे, परंतु उनमें से विशेष ज्ञान, भक्ति, विरक्ति आदि गुणों से विभूषित कुरेश स्वामी पर आप विशेष अनुग्रह दिखाते हैं। मैं कुरेश स्वामी जी के बारे में एक बात बताना चाहूंगा, वो क्यों इतने विशेष माने जाते हैं। कुरेश स्वामी जी पहले शायद बोला हूं कि नहीं, इस, इस बार भी बोला कि नहीं, याद नहीं, फिर भी बोलता हूं। मुझे यकीन है कि आप लोगों को तो याद नहीं रहेगा बोला कि नहीं, तो जैसे मेरे को भी याद नहीं है वैसे आपको भी याद नहीं होगा, तो बोलता हूं। कोई आया था बंदा कुरेश स्वामी जी के पास, बोला था कि आपके पास मैं कुछ अध्ययन करना चाहता हूं, मैं पढ़ना चाहता हूं। वो भी बहुत बड़ा विद्वान था, बहुत बड़ा विद्वान था, कोई एकमात्र ग्रंथ उन्होंने अध्ययन नहीं किया है, उस ग्रंथ के वेत्ता माने जाते हैं कुरेश स्वामी जी महाराज। तो सोचा कि आपके पास अध्ययन कर लूं। तो स्वामी जी बोले ठीक है आ जाओ, कल से पुस्तक लेके आ जा, आप बैठ जा, मेरे को पुस्तक की जरूरत नहीं है, आप देखते रहो, मैं पढ़ाता रहूंगा। वो बोला कि नहीं, इसमें एक प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है? देखिए गांव वाले सब मेरे को विद्वान बोलते हैं, पंडित बोलते हैं, मैं आज आकर के आपके निकट बैठूं, सामने बैठूं और पुस्तक खोल करके खोल के मैं बैठूं और लोग क्या बोलेंगे, देखो इन्होंने पूरा अध्ययन नहीं किया लगता है, आज भी जाके पढ़ रहा है, स्कूल जा रहा है, आज भी आज भी जाके किसी आचार्य के पास बैठकर कुछ अध्ययन कर रहा है, तो लोग इस तरह बात करेंगे, मेरे लिए तो अपमान होगा। तो स्वामी जी बोले तेरे को पढ़ना है कि नहीं वो बताओ। नहीं पढ़ना तो है, लेकिन दुनिया अपमान ना करे, इस प्रकार पढ़ना है। तो स्वामी जी बोले ठीक है आजा, कल से ऐसा करो, पुस्तक ले आ करो और बैठो पढ़ो, मैं पढ़ाता हूँ, मैं इस तरफ उस तरफ ध्यान देता ही रहूंगा, देखता रहूंगा। अगर कोई आते हैं ऐसा लगता है तो तेरे हाथों से पुस्तक खींच कर मैं मेरे हाथ में रख लूंगा, देखने वाले ऐसा समझे कि तुम्हारे पास मैं पढ़ रहा हूं तो कोई बात नहीं। ऐसे गुरुजी कहीं मिलेंगे? आप बोलेंगे कि स्वामी जी महाराज आप उधर बैठे, हम कुर्सी इधर बैठते, आप नीचे बैठ कर बोलो। आजकल बोलने लगे हम, वाणी महल जैसे वहां बोलते तो ऊपर स्टेज में तो बैठते हैं, मगर हम तो ठीक तरह बैठ कर बोलते, नीचे बैठने वाले के लिए एकदम कुशन वाला सीट, एकदम मस्त एसी, और उसमें वो बैठते ही, जैसे उम्र वाले बैठते तो बात अलग है, कम उम्र वाले भी आके उस सीट में कुशन सीट को ठीक करके थोड़ा सा पीछे करके ऐसा करके जब बैठते हैं तब लगता है कि आप मूवी देखने, पॉपकॉर्न नहीं दिया है बस, बाकी सब है, खाली पॉपकॉर्न नहीं है। फिर भी बोलते हैं कि कुछ घुसाते हैं यार कानों में बस, और कोई रास्ता नहीं है आजकल, घुसाना पड़ता है। आप सबसे निवेदन है, परसों भी बात हुआ था किसी यहाँ के किसी सदस्य से, बोले कि स्वामी जी महाराज आप जा रहे हैं, खुशी की खुशी की बात है, आपके जाने के बाद हमारे गुरुजी भी पधार रहे हैं यहाँ, दस दिन रुकेंगे, हम सब बहुत प्रसन्न हैं, बस प्रवचन ही प्रवचन है, लाभ ही लाभ है। हम हमारे लिए तो इस साल तो धनुर्मास के बाद और दस दिन लाभ ही लाभ है करके बोले। मैं बोला अच्छी बात है, देखिए आप सब भी बहुत प्रसन्न रहते हैं प्रवचन सुनने में। हुँ? शूट कर रहे हैं ना, बोल लेंगे ऐसे, हाँ, शूटिंग तो हो रहा है। तो देखिए लाभ ही लाभ है, अच्छा लगता है, बच्चों को भी अच्छा लगता है, सब सदस्य रोज आ ही जाते हैं साढ़े आठ बजे सबके सब, कम से कम एक दो तो बैठते हैं, मैं वो ध्यान रखता हूँ कौन बैठते हैं आने वाले पीढ़ियों में, मतलब आगे बढ़ाने बढ़ने वाले जितने भी होते हैं। तो देखिए बाद में तो इस कार्य को संभालने वाले आप ही लोग हैं, इसलिए तो बड़े लोग जो होते हैं, बुजुर्ग लोग होते हैं, तो इस कार्य को पकड़ के रखते हैं, वो सिखाते हैं आपको, समझाते, ये करने योग्य काम है, ये करते रहिए, ये करना चाहिए। यद्यदाचरति श्रेष्ठः, गीता जी में भगवान यही बताते हैं कि लोग क्या करेंगे, अपने पूर्वजों जो करते हैं उन्हीं कामों को करेंगे, इसलिए पूर्वजों को करना पड़ता है। यद्यदाचरति श्रेष्ठः तत्तदेवेतरो जनाः स यत् प्रमाणं कुरुते लोकः तदनुवर्तते। स यत् प्रमाणं कुरुते, आप जो करते हैं वही पीछे आने वाले करेंगे, इसके लिए आपको करना पड़ता है। आप नहीं करेंगे तो क्या होगा? भाष्यकार स्वामी जी रामानुज स्वामी जी महाराज 120 साल के उम्र में, ध्यान दीजिए, 120 साल के उम्र में वो कावेरी तट पर उतर कर उतार कर वो हाथ में पानी लेकर के संध्या पूजा करते हैं। क्या जरूरत है करने की? नहीं करते तो कौन उसको पूछने वाला है, रोकने वाला है? अवतार पुरुष है। स्वामी जी बोले कि मैं नहीं करूंगा ना तो पीछे आने वाले क्या बोलेंगे, अरे रामानुज स्वामी जी भी, भी नहीं किया तो मैं क्यों करूं?
वो करते हैं तो भी हम नहीं करते, उन्होंने किया है तो भी हम उसका पालन नहीं कर पा रहे। अगर उन्होंने नहीं किया होता, गीता में भगवान बोलते कि मेरे को काम करने की कोई जरूरत नहीं है अर्जुन, कर्मा करने की कोई जरूरत नहीं है, फिर भी मैं करता हूं क्योंकि मैं करूंगा तभी लोग करेंगे, पीछे वाले तभी करेंगे। नमाम कर्माणि लिंपंती, स्पष्ट रूप से गीता में प्रभु बोलते कि कर्मों से मेरे को कोई लेना देना नहीं है, फिर भी मैं करता हूं, मैं कभी छोड़ता नहीं हूं। तो प्रवचन आदि देखिए आप, लाभ ही लाभ है। तो दास के जाने के बाद गुरु महाराज पधारेंगे, दस दिन आपको प्रवचन तो देंगे, उसके लिए तो आ रहे, तो कोई ना कोई संत महाराज आते हैं, प्रवचन देते अपने वचनों द्वारा। इसलिए देखिए आपको सुनने में इच्छा है कि नहीं है, वो सब देखने की कोई जरूरत ही नहीं है। मैंने वही बोला परसों एक प्रवचन में बोला था, देखिए सिनेमा थिएटर में टिकट्स बेच नहीं पाए, दो चार टिकट्स ही बेची है, तो दो चार आते हैं तो सिनेमा वाले थिएटर वाले क्या बोलते हैं, नहीं भैया आज रद्द किया गया है, क्योंकि टिकट्स तो वैसे ही वैसे पड़े हैं, चार लोग के लिए एक शो चलाना हमारे लिए मुश्किल है। ध्यान दीजिए, अब चार ही लोग आए हैं तो एक ढाई घंटे तक आपको बिठा कर सब सुविधा दे करके वो करना बहुत कठिन है, तो इसलिए आप जाइए, कल आइए, पैसे आपको वापस कर देते हैं। फ्लाइट में देखिए आप, आपने टिकट लिया, आप गए और पूरे फ्लाइट्स के जितने भी आना चाहिए वो आए नहीं है, तो बोलते हैं कि नहीं फ्लाइट कैंसिल कर दिया है, आपको पैसे मिल जाएंगे, काउंटर से ले लेना आप। कभी प्रवचन में ऐसा हुआ है? देखिए दास लोग कभी पूछते हैं कि कल बहुत लोग बैठे थे, घर के सब सदस्यों बैठे थे, आज तो सिर्फ चार पांच ही बैठे हैं, क्यों? कभी पूछते नहीं, आज क्यों दो ही बैठे हैं, आज क्यों आप शी क्यों नहीं आए, आप शी क्यों नहीं आए, कभी नहीं पूछते। अब आप आते तो आप आते, अगर दो ही बैठे तो भी बोलेंगे जगन जी तो आते हैं, आप आते हैं, आप बैठे हैं कि हम तो कैमरा लेकर के आ गए हैं, स्वामी जी दूर से आए हैं तो बोलिए कुछ, हमको रिकॉर्ड करके जाना है, हम समझ में आवे ना आवे तो भी बोलूंगा। देखिए कभी ये नहीं बोलते कि एक सदस्य खाली चाहिए बस, कभी रद्द नहीं किया जाता, कोई एक भी नहीं होते तो बोल नहीं पाते, वो बात मानते हैं। अगर एक कोई होते हैं भट जाते हैं, तब भी हम ऐसा नहीं बोलते कि रद्द किया गया है, उनको भी कुछ सदुपदेश करके ही संत लोग भेजते हैं, जाओ ये सुन करके जाओ, अपने जीवन में लगा लो। तो कुरेश स्वामी जी महाराज देखिए बोलते हैं कि कोई देख लेवे तो वो पुस्तक मैं ले लूंगा, और देखने वाले ऐसा समझे कि कुरेश स्वामी जी आपके पास कुछ पढ़ रहे हैं तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। तो गुरु लोग कितने सरल होते, देखिए आप, बहुत सरल होते, हमारे साथ मिलजुल के आचार्य जो होते हैं, आचार्य हरि साक्षात चर रूपी न संशय, शास्त्रों में बताया गया है। संत लोग जो होते हैं, गुरु महाराज जो होते हैं, साक्षात भगवान माने जाते हैं। एकमात्र फर्क इतना ही है कि वो शस्त्रपाणी है, गुरुजी जो है वो शास्त्रपाणी है, बस इतना ही फर्क है। वो शस्त्रों को धारण करते हैं। आचार्य क्या करते हैं, पुस्तकों के साथ लेकर के घूमते रहते हैं, तो शास्त्रों के पाणी है वो, शास्त्र पाणी, प्रभु शस्त्र पाणी, तो वो ह्रस्व हुए, गुरु जो है वो दीर्घ हुए, तो उनसे भी बड़े हुए, वो प्रभु से भी बड़े माने जाते। तो ऐसे एक शिष्य कुरेश स्वामी जी, जरा भी अभिमान नहीं है उनके पास, बड़े कुल के थे, बड़े वंश के हैं, राजा थे, कभी वो अभिमान नहीं रखा, बहुत बड़े विद्वान हैं, कभी वो विद्या मद नहीं है उनके पास, और पैसे भी बहुत थे, राजा थे तो, तो कभी ऐसा नहीं सोचा कि मैं धनवान हूं। तो इसलिए रामानुज स्वामी जी के बहुत प्रिय शिष्य माने जाते हैं। जैसे कन्हैया के लिए नीला देवी है, वैसे रामानुज स्वामी जी महाराज के लिए कुरेश स्वामी जी महाराज जो है वो यहाँ बताए जाते, मतलब समझाए जाते हैं। तो दूसरे आचार्य लोग भी अपने शिष्यों के बीच में किसी एक विशेष व्यक्ति पर विशेष कृपा करते हैं। पूज्यपाद दास के दादा महाराज, दादाजी पूज्यपाद संपत कुमार आचार्य स्वामी जी महाराज एक अद्भुत बात यहाँ बताते हैं कि आज भी देखिए आचार्यों के कोई ना कोई तो बहुत खास शिष्य तो होते ही है। सबके सब सेवा करते तो भी बोलते हैं कि नहीं हमारे लिए वो जो भागवत है ना वो बहुत खास है करके बोलते हैं। तो इसी तरह यहां भी देखिए आप, रामानुज स्वामी जी के खास भक्त माने जाते हैं वो कुरेश स्वामी जी महाराज। और दीप जो यहां बताया गया है, जैसे चारों ओर पांच स्तंभ वाला दीप जो है वो जलाया गया है, वो क्या है तो बोलते हैं श्रुति स्मृति इतिहास पुराण पांचरात्र शास्त्र सदाचार्य दिव्य सूक्ति रूप पांच स्थलों में प्राप्त विशेष ज्ञान। श्रुति स्मृति तत्पश्चात इतिहास पुराण श्री पांचरात्र आगम, उसके बाद आचार्यों के दिव्य प्रबंध और हमारे आचार्यों के श्री सूक्तियां, इन पांचों जो है वो दीप की तरह प्रज्वलित है, रोशनी निकाल रहे हैं और हमें ज्ञान प्रदान कर रहे हैं। तो इस पाशुर में जो दीपों की बात किया गया है वो इन दीपों की बात है, ज्ञान विषयक ज्ञान प्रदायक दीपों की बात है। और आगे देखिए, गजदंतमयी पलंग पर सोने का अर्थ जो है वो देखिए आप, ज्ञानी जो है शास्त्राध्ययन करने में निरत होते हैं और समस्त दुखों को पार करके ब्रह्मानंद समान आनंद को वो पाता है। जैसे गजदंत रूपी शैया पर काट पर नीला देवी लेटी है, विद्वान लोग क्या करते हैं, आराम किसमें करेंगे, पुस्तक पढ़ते पढ़ते समय निकालेंगे। जैसे आजकल हम मोबाइल देखते देखते समय निकालते हैं, पहले जमाने में पुस्तक पढ़ते पढ़ते, दास के पिताजी हमेशा पुस्तक और हमारे पिताजी दोनों को अलग अलग हमने कभी देखा ही नहीं, बहुत कम समय रहे, फिर भी जितना याद है पिताजी को हम याद करते हैं तो ऐसे ही याद आते हैं कि पुस्तक के साथ। घर पे एकमात्र कुर्सी, उस कुर्सी पे बैठ जाते थे और पुस्तक पढ़ते थे। दास लोग कुछ आस पास में जाके पप्पा करके कुछ बोले तो हम्म, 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 नजर सिर्फ नजर नहीं, ध्यान भी वहीं।
नजर वहीं रहता था।
वो काली हूँ बोलते थे, बाद में हम उसको ऐसा करके क्या बोला हमने बताओ, हाँ कब आया तू, क्या बात है, ऐसे पूछते, तो पूरा मग्न रहते थे उसमें। आचार्य लोग ऐसे ही, अनंगराचार्य स्वामी जी महाराज देखिए आप, नब्बे साल से अधिक साल रहे वो, आखिर तक संप्रदाय के लिए ग्रंथों लिख करके गए। उम्र ज्यादा हो गया तो देखने की क्षमता थोड़ा कम हो गई थी, तो देख नहीं पाते थे ठीक तरह। वो लिख रहे हैं, लिख रहे हैं, लिख रहे हैं, तो कलम में इंक जो है वो खत्म हो गया, उनको मालूम भी नहीं है। बोलो कोई पास में बैठे थे तो वो ऐसे लिखते रहे नीचे तक, कुछ उसमें पढ़ा ही नहीं है, वो लिख रहे हैं। लेकिन आखिर किसी ने बोला कि स्वामी जी महाराज आप तो लिख तो रहे हैं, ऊपर कहीं आप कुछ लिखा है तो वहां अधूरा रह गया, नीचे तो शायद कलम में इंक नहीं है, तो देखिए मालूम भी नहीं है बेचारे। तो संप्रदाय के लिए क्या काम किया है, नब्बे साल के एक वृद्ध इस तरह काम करता है तो हम लोगों के लिए कितना करना चाहिए। जो वो लिखे हैं वो पढ़ने तक हम तैयार नहीं। पुस्तक तो सबके पास है, आपके पास, मेरे पास, कौन पढ़ते हैं मगर कोई पढ़ते नहीं, एक पन्ने तक कोई अध्ययन नहीं करते दिन में। इसमें कोई उम्र की बात ही नहीं है। कोई कोई बोलते कि नहीं अट्ठावन साल के बाद ये सब बुजुर्गों की बात है, वृद्ध अवस्था होने के बाद हम देखेंगे, वृद्ध अवस्था हम देखेंगे करके भी क्या ठिकाना है यहाँ। अभी जो है वो वृद्ध अवस्था ही समझो। तो ये जो क्षण है, ये जो पल है, सदुपयोग करना चाहिए। तो बच्चों से भी निवेदन है, कम से कम दिन में एक दिन हमारे धर्म के पुस्तकों में कम से कम एक पन्ने तक अवश्य आप अध्ययन करिए। समझ में आवे ना आवे, दुनिया में जो कुछ करते हैं ज्यादातर हमको समझ में तो आता ही नहीं है, करते तो है, कभी भूख है कि नहीं, खाना तो पड़ता है, खाते हैं, समझ में तो नहीं आता है। कभी ये भी समझ में नहीं आता है कि आज क्या बनाया है खाने के बाद भी, तभी तो खाते हैं, क्या बनाए वो भी तो मालूम नहीं, खाते हैं। तो ये सब काम जब हम करते हैं बिना समझे करते हैं, तो पुस्तक पढ़ने में क्या दिक्कत है? कम से कम नींद तो आएगी बढ़िया, तो पढ़िए उसके लिए, तो वो होना चाहिए। तो आचार्य आराम करते हैं शास्त्र अध्ययन में, जैसे नीला देवी उस गजदंतमयी काट पर सोती है, तो इस प्रकार, ज्यादा समय नहीं लूंगा और चार मिनट्स। तो उसमें देखिए, और उसके जो पाया जो है वो चार पाया होते हैं। तो यहां देखिए, चतुर्विध देह वर्णाश्रमाधिकार फल मोक्ष साधन गति युग धर्म व्यूह रूप क्रिया। आचार्य हृदय में अद्भुत बात बोलते हैं। देखिए शास्त्र में भी, अभी काट जो है वो शास्त्र है, वो हमने देख लिया। काट में जैसे नीला देवी आराम करती है, शास्त्रों में आचार्य गण आराम करते हैं। जैसे कुरेश स्वामी जी, जैसे रामानुज स्वामी जी के प्रथम खास शिष्य जो है वो भी इसी में आराम करते हैं, शास्त्रों में समय निकालते हैं। तो पाया के रूप में क्या क्या है आप देखिए, चार चार प्रकार की जो बातें हैं, देव मनुष्य तिर्यक और स्थावर, चार प्रकार के होते हैं, देव और मनुष्य और तिर्यक जानवर लोग और स्थावर गण, तो चार होते हैं। अब मान जानते कि नहीं, जो पेड़ वगैरह जो होते हैं उसमें भी जीव है। पिछले जन्मों में हमने अगर किसी की निंदा वगैरह किया हो तो सुन ना सके ऐसी वचनों से, कटु वचन से किसी को गालियां वगैरह दिया हो, तो आने वाले जन्म में हम पेड़ पौधे बन जाते हैं। क्योंकि सामने वाले को ऐसे तो स्तब्ध कर दिया हमने सुना सुना कर, वो ऐसे चकित होकर के, मतलब दुखी होकर के खड़ा हो जाता है, कुछ बोल नहीं पाता है। तभी अपने नसीब में लिखाया जाता है कि देखो उनको इस तरह खड़ा किया ना एक पेड़ की तरह, तो अगला जन्म तू पेड़ बन जाएगा। तो दास कभी कभी बाहर जाता है तो हवे हवा में पेड़ जैसे हिलते हैं ना, तब दास को वही लगता है कि हमने जो गलती किया वो गलती कभी जिंदगी में मत करिए, वो हमें बता रहे हैं।
बता रहा है।
किसी को आप ऐसे कटु शब्द से कुछ बोलिए मत, तो हमने जो स्थिति पाए हैं तो वही आप पाया है, वही आपको भी मिल सकता है। तो इसलिए हिलते हिलते हमें बोलते हैं कि कटु वचन मत बोलिए, बस ऐसे ऐसे दुष्शब्द मत बोलिए। सबसे कुछ ना कुछ तो सीखने के लिए तो मिलता है, बस खाली हमको ध्यान देना पड़ता है, ध्यान देना पड़ता है। ध्यान देंगे ना तो हर एक जगह पर, हर एक व्यक्ति से, हर एक जानवरों से, हर एक स्थावरों से, इस माइक से भी देखिए, ऐसे कब तक, जब तक रखोगे तब तक ऐसा ही रहता है, तो परवश होकर के, प्रभु के वश में होकर के हमें भी तो ऐसा तो रहना है।
कुछ
पारतंत्र्य जो है वो सीखना है, जैसे भी प्रभु रखते हैं बस उसके हम मैं सहमत हूं, तो ये सीखने योग्य है। तो तिर्यक देव मनुष्य तिर्यक स्थावर जो चार होते हैं शरीर के हिसाब से देखा जाए, और ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र ये चार वर्ण हैं। ब्रह्मचर्य गृहस्थ वानप्रस्थ और संन्यास चार आश्रम हैं, और आर्थो जिज्ञासु अर्थार्थी ज्ञानी चार प्रकार के भक्तों की वर्णन गीता में प्रभु करते हैं, वो चार है। और फल पुरुषार्थ आप देखिए धर्म अर्थ काम मोक्ष ये चार है। और देखिए मोक्ष भी चार प्रकार का, सालोक्य सामीप्य सारूप्य सायुज्य, उस दिन देखा था वो, वो याद करिएगा। साधन मोक्ष के लिए आप देखिए कर्म ज्ञान भक्ति प्रपत्ति नामक चार है। और उसके बाद शरीर छोड़ने के बाद अपने कर्मादि अनुसार चेतन को मिलने वाली गति, गर्भगति, याम्य गति, धूमादि गति और अर्चिरादि गति। गर्भगति में जाते तो पुनः पुनः एक माता के पेट में बैठ जाते, याम्य गति में जाते तो सीधा बस एंट्री पास मिल जाता है नरक पहुंचने के लिए, और धूमादि गति में जाते तो स्वर्गादि लोगों में जाते, अर्चिरादि गति में जाते तो हम वैकुंठ पहुंच जाते हैं। तो ये सब है। और चार तो ये हुआ है। तो उसके बाद आप देखिए युग देखिए, कृत कृत त्रेता द्वापर और कली चार है। भगवान का ध्यान, यजन, अर्चन और कीर्तन जो है, चार युगों के धर्म जो है वो बताए जाते हैं। और प्रभु जो है व्यूह मूर्ति बोलते हैं, व्यूह वासुदेव बोलते हैं, वासुदेव संकर्षण प्रद्युम्न अनिरुद्ध चार है। उन चारों के लिए जो स्थल है वो भी आप देखिए, चारों के लिए जो स्थल है आमोद प्रमोद सम्मोद वैकुंठ करके चार स्थान बताया गया है। और सृष्टि स्थिति संहार मोक्ष प्रदान चार काम हुआ है। चार भगवान के रंग जो है अलग अलग युग के अलग अलग होते हैं। तो पीत श्याम नील पहले श्वेत, ये चार हुआ है। तो देखिए शास्त्र के जैसे पाया, शास्त्र काट के जो पाया है, इस तरह विविध प्रकार के चार चार विषय है। तो इस पर एक शिष्य जो है वो आराम करते हैं, गुरुजी भी इसी में आराम करते हैं। यहाँ भी सब आराम करने के लिए तैयार हो गए हैं, तो समय भी हो गया है। तो आज का पाशुर का इस तरह तात्पर्य जो है, जो समय के अनुसार दास यहाँ बताया पाया, बता पाया। तो विश्वास है कि सबको आज का जो ये कार्यक्रम है वो अच्छा लगा करके। तो कल के दिन हम अगला पाशुर का अर्थानुसंधान यहाँ करेंगे, और आज का पाशुर का अर्थानुस पाशुरानुसंधान दास के पीछे पीछे अवश्य आप सब रोज की भांति आज भी करिएगा करके प्रार्थना करके दास समाप्त करता है। जय श्री कुत्तु विளக்கெரியா கோட்டுக்கால் கட்டில் மேல் மெத்தென்ன பஞ்ச சயனத்தின் மேலேறி கொத்தலர் பூங்குழல் நப்பின்னை கொங்கை மேல் வைத்துக் கிடந்த மலர் மார்பா வாய்திறவாய் மைத்தடம் கண்ணினாய் நீ உன்மணாளனை எத்தனை போதும் துயிலெழ ஒட்டாய் காண் எத்தனை ஏலும் பிரிவாற்ற ஆற்றகில்லாயால் தத்துவம் அன்று தகவேலோரெம்பாவாய். ஸ்ரீமதே ரம்யஜாமாத்ருமுனீந்திராய மகாத்மனே ஸ்ரீரங்கவாசினே பூயாத் நித்யஸ்ரீர் நித்யமங்களம்.
लक्ष्मीनाथसमारम्भां नाथयामुनमध्यमाम् अस्मद् आचार्यपर्यन्तां वन्दे गुरुपरम्परा। यति पदि पदभृङ्गं कौशिकाब्धिश्च चन्द्रं सठरिपुमतसक्तं वादिसिंहर्यभक्तम्। कमलनयनमार्या नन्तवर्यैकशिष्यं सकलबुधवरिष्ठं योगिराजं भजामि, योगिराजं भजामि, योगिराजं भजामि।